हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। फ़िलहाल मैं भी अच्छी हूँ। तो अभी मैं कुछ बात <coughs> करने वाली हूँ आपसे सुमित महल के बारे में। जैसे कि आप सबको पता होगा कि nehatiwari को अभी तक वाईटी पर सबने देवी बना के रखा था। असली चेहरा सामने आया तो बहुत ही ज़्यादा लोगों को एकदम से झटका लगा। अभी तक और समझ नहीं पा रहे हैं कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया, क्यों हो गया, और अपनी सोच पर ही सोच से उनको नफरत होने लगी कि हम ऐसी औरत को देवी बना के रखे थे। अब नेहा को देवी बनाने के बाद कुछ लोगों ने सुमित को भगवान बना लिया। सुमित को भगवान बनाने पर तुले हैं कि सुमित ऐसा, सुमित वैसा, सुमित ने ये कुर्बानी की, सुमित ने वो की, वो की। लेकिन जब तक सच्चाई, अब देखिए हमको, हम किसी को पर्सनल जाके जानते नहीं हैं, लेकिन जो हमको कैमरे पे दिखाया जाता है, जो बताया जाता है, हम उतना ही जानते हैं। पर्सनल हम किसी से मिले नहीं, पर्सनल हमको कुछ पता नहीं, ना तो हम नेहा से मिले ना सुमित से मिले। लेकिन चीज़ों का असली खुलासा तब होता है जब हम किसी से पर्सनल मिलते हैं या कोई उनका अपना हमसे कुछ चीज़ें शेयर करता है, बताता है, उस, उसका असली चेहरा दिखाता है, तब उसकी हकीकत हमको सामने आती है। जैसे कि दी, दीदी जी की हकीकत सामने आई, अ, मिस्टर सचिन राज ने रखी, वैसे ही सुमित महल की भी कुछ बातें, कुछ सच्चाई जो कि कैमरे से अभी तक छिपाई है, हम उनको पहले नहीं जानते थे, हमने देखा भी नहीं था। इनके, हमको इनके एंगेजमेंट पर ही इनका <coughs> अ, जैसे कि इनसे शादी हो रही है, एंगेजमेंट हो रही है, हम तब तभी लोग हम जाने और तभी लोग आप जानते हैं। लेकिन पर्सनली हमें उनके घर, ख़ानदान, किसी का भी कुछ भी अता पता नहीं था। बस हम इतना जानते थे कि एक अनमैरिड लड़का एक मैरिड लड़की से और एक बेटी की माँ से शादी कर रहा है तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। लेकिन कभी आपने इसके पीछे की चीज़ें जानने की कोशिश की? मैंने की और जाना भी कि आखिर इस बात के पीछे सच्चाई क्या है। आप एक बात बताइए, बहुत लोग बोलते हैं, काफ़ी लोगों ने ये चीज़ नोटिस भी किया है कि सुमित महल बहुत एज के हैं, कोई कम एज के नहीं हैं। उनके बाल वाल भी, उनका ल-, सब कुछ देख के लगता है कि हाँ वो कम एज के नहीं हैं। इतनी एज तक क्या कोई लड़का शादी नहीं करेगा? जहाँ तक मानो कि दीदी को तो फोर्टी प्लस बताते हैं, और ये जो हमारे सुमित महल हैं, जगत जीजा जी बनने वाले, उनको बोलते हैं थर्ट-, थर्टी फाइव प्लस, मतलब वो पैंतीस से ऊपर हैं, वो चालीस से ऊपर बताते हैं। तो किसी की भी एज कम नहीं है, इनकी भी कम नहीं है। तो आप बताइए, कोई लड़का पैंतीस साल का होने के बाद वो शादी नहीं करेगा? अब तक वो कुंवारा बैठा रहेगा? जी नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैंने एक मेरे रिलेटिव हैं, मैं तुमको बता ही देती हूँ, मेरे रिलेटिव हैं जो कि वहाँ <coughs> से सुमित महल के पास से ही कनेक्ट करते हैं, उनके आसपास से ही। कुछ चीज़ें जब इतना ज़्यादा वायरल होने लगी, इतना ज़्यादा वाईटी पर आने लगी, सबको पता भी चलने लगा, तो उन्होंने कुछ चीज़ें के बारे में मैंने उनसे डिस्कस किया, इस बारे में पूछा। वो पहले उनको बताया और मैंने उनको बोला कि इस चीज़ का पता, क्योंकि देखो इतना कुछ होने के बाद भी एक सोचने वाली बात है, शादी तोड़ने की कोई भी बात नहीं। अभी भी वो इंसान नेहा से शादी करने के लिए तैयार है। क्यों, किस लिए? क्योंकि यार मतलब इतना कुछ होने के, एक एक बात बोलूँ मैं आपको, जब नॉर्मल किसी का बारे में हमको पता चल जाता ना कि ये इंसान ऐसा है या वो <coughs> लड़की ऐसा है, नॉर्मल ही अब पता चल जाता है, तब भी रिश्ते टूट जाते हैं कि नहीं हम उस लड़की शादी नहीं करेंगे, हम उसको घर की बहू नहीं बनाएंगे। लेकिन यहाँ तो सोशल मीडिया पर सरेआम नंगा कर दिया गया, पूरी हर जगह थू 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 हो रही है। वो सब कुछ जानते बूझते भी वो इंसान उसको अपनाने के लिए तैयार है, उसका पूरा फैमिली अपनाने के लिए तैयार है। क्यों है? अभी उन्होंने ये कैमरे पे नहीं बोला कि हम शादी करने वाले हैं, लेकिन हो रहा है और होगा। ये बहुत सारी चीज़ें मुझे पता चली हैं, क्योंकि सुमित महल की जो कुछ मजबूरियां हैं, कुछ बातें हैं जिनसे वो बंधे हैं, जो नेहा जी हैं उनके कुछ एहसान हैं या कुछ चीज़ें कुछ कुछ उनको पहले से मालूम थी, इसलिए उन्होंने अभी तक <coughs> शादी ना करने का भी कुछ रीज़न है, इनका शादी ना करने का भी रीज़न है, वो भी बहुत बड़ा रीज़न है। हो ना हो ये चीज़ें भी बहुत जल्दी ही सामने आ जाएंगी, बहुत बड़ा। और ये नेहा को आपसे नहीं जानते, कई साल पहले से जानते हैं, कई साल पहले से दीदी जान ने मतलब उनको भी चकमा दे के रखा था, जानते हैं। अरे अब बात यह है कि इतना कुछ होते हुए भी अगर कोई और इंसान होता तो फटाक से कैमरे पे आके बोल देता कि नहीं मेरे को शादी नहीं करनी है, मैं ऐसे नहीं करूँगा, या कोई भी फैमिली मतलब एक ही बार में उसको सो देखो इसमें कुछ भी जानने या समझने वाली बात नहीं, बस इतना जानना जानना काफ़ी नहीं है। चैट देखने के बाद सब कुछ के ये भाई बहन का गलत रिश्ता था, गलत संबंध थे, इतना जानना काफ़ी है। इससे ज़्यादा ना कोई और सबूत चाहिए, ना किसी की सफाई चाहिए, ना कुछ चाहिए। लेकिन फिर भी इंसान आके ये सुमित महल जी फिर भी वीडियो में आके बोलते हैं कि थोड़ा सा वक्त दो चीज़ों को तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी, थोड़ा सा समय दो तभी हम कोई निर्णय ले पाएंगे, तभी हम आपको कुछ बता पाएंगे। जानते हैं क्या बता पाएंगे, क्योंकि इनके यहाँ ये शादी करने वाले हैं और दुबके चुपके से इनके घर शादी की तैयारियाँ भी हो रही हैं, सारी चीज़ें। अभी थोड़ा सा मतलब सदमे में थे, लेकिन अभी ये चीज़ें करेंगे। आपने देखा होगा कि इनका दोस्त का वो है, दोस्त का इनका चैनल है, तो उसकी बीवी ने शॉर्ट में बताया कि तैयारियाँ शुरू हो गई, तैयारियाँ शुरू हो गई। उनका टाइटल भी आप देख लीजिएगा, तैयारियाँ शुरू हो गई। मतलब बहुत कुछ चीज़ है, कुछ पैसों का डिस्कस वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऑफ कैमरा हो रही हैं। और जहाँ तक जितना मुझे भी पता चला है कि ये शादी होगी, चाहे नेहा की कोई भी सच्चाई सामने आए, चाहे कुछ भी हो, ये लोगों किसी ऐसी जंजीर में बंधे हुए हैं नेहा के प्रति कि इनको शादी करना ही पड़ेगा और करेंगे भी। और कुछ उनका भी अपना रीज़न है कि जिसकी वजह से उनकी अभी तक शादी नहीं हुई है। इतना तो तय है कि शादी करने वाले हैं, क्योंकि देखो इनका ये ना, मैं ये नहीं बोलती कि इनको सचिन के बारे में पता था, नहीं, सचिन के बारे में नहीं पता था, क्योंकि आप देख सकते हैं एक लड़का जो पहले हमने एंगेजमेंट में देखे थे कि वो कैसे थे, कैसा फेस, कैसा, अभी अभी देखोगे तो बहुत मतलब उनके अंदर बहुत सारा चेंज आ गया है। इन कुछ सारी चीज़ों में भी वो खुद इतना शर्मिंदा थे कि वो कैमरे को फेस नहीं कर पा रहे थे शर्म के मारे। उसके बाद इनके लिए लड़कियों की कमी नहीं है, देखने में, घर परिवार से, हर चीज़ में, सब चीज़ से अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं, अच्छे हैंडसम हैं, कोई भी लड़की मतलब इनको अनमेरिड मिल जाएगी। सबसे पहली बात तो वो विधवा लड़की, और दूसरी बात वो एक बेटी की माँ इतना, और तीसरी बात वो सब भी छोड़ो, तीसरी सबसे बड़ी बात है कि इतना बड़ा कर्म कांड, इतना बड़ा कर्म कांड सामने आ गया, फिर भी भाई साहब जी उनको अपनाने के लिए, उनसे शादी करने के लिए तैयार हैं। और जितन जो भी शादी होगी ना, बहुत ही गुप्त तरीके से मतलब होगी, ये कह सकते हैं कि शादी होगी, ये शादी नहीं रुकने वाली है। और सुमित बैक कैमरा वो नेहा के सपोर्ट में हैं, बैक कैमरा उसके साथ में हैं। उनकी सिस्टर ने भी बोला कि अभी हम कुछ नहीं बोल सकते, अभी दूसरा पक्ष आना बाकी है, दूसरे पक्ष की भी तो बातें सुने। तो दूसरा पक्ष मतलब कुछ भी बोले, वो अपनी सफाई में कुछ भी बोले, ठीक है, हम सुनने के लिए तैयार हैं। बट अब हम <coughs> को सिर्फ इतना पता चल गया कि भाई बहन का गलत रिश्ता था, गलत संबंध था, ना हमने किसी की सुनी बात पे विश्वास किया, ना किसी की कही बात पे विश्वास किया, हमने खुद अपनी आंखों से देख लिया वो चैट और जन किस तरह से उनमें जान जानू बेटू जो कुछ भी हो रहा था। तो बस इतना हमारे लिए काफ़ी है कि संबंध गलत था। अब चाहे दूसरा पक्ष कितनी भी सफाई दे, चाहे कुछ भी करे, हालांकि नेहा का भी वीडियो देखा कि सबको सज़ा मिलेगी, सबको बहुत सारी चीज़ें लीगल।
ली हो रही हैं, ये हो रही हैं, वो हो रही है, इज्जत उछालने का किसी को हक नहीं। तो ठीक है, वो अपना अपनी लड़ाई लड़ें अपने तरीके से, जो भी हो। हम तो बस ये चाहते हैं कि सबके साथ सही हो और जो कुछ भी हो रहा है, जो भी चीज़ें इसमें अभी छिपाई हुई हैं, वो चीज़ें भी बहुत जल्द सामने आएंगी। अभी नेहा का राज खुला है, अभी sumitmahal का राज भी खोलना बाकी है। धीरे धीरे जो भी होगा, मैं इन चीज़ों के बारे में कोशिश कर रही हूँ जानने की और आप लोगों तक पहुँचाने की। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, जो भी चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।